सृष्टि के पहले इंजीनियर ब्रह्मा के मानस पुत्र विश्वकर्मा की पूजा और विधि। क्या है शुभ मुहूर्त, किस दिन और क्यों की जाती है विश्वकर्मा की पूजा, इस बारे में आज हम इस पोस्ट में आपसे चर्चा करेंगे। नमस्कार मित्रगणों, NDI VLOGS में आपका स्वागत है। vishwakarma puja को ही विश्वकर्मा जयंती और विश्वकर्मा दिवस के रूप में हिंदू जन मनाते हैं। इस दिन सृष्टि के पहले इंजीनियर माने जाने वाले ब्रह्मा के मानस पुत्र बारह आदित्यों और ऋग्वेदों में जिनका वर्णन है, उनके जन्म तिथि को 17 सितंबर शनिवार को दिन मनाया जाएगा। और इस दिन भगवान विश्वकर्मा की पूजा अर्चना करने से कहते हैं कि कोई भी लोहे या किसी भी इंजीनियरिंग के सामान या निकला कार की चीज़ों को की पूजा की जानी चाहिए ताकि उसमें व्यापार में बरकत हो और उनका कार्य आराम से चल सके। vishwakarma puja का इतिहास बहुत पुराना है। इन्होंने देव के हर निर्माण को बनाया है, इसीलिए इन्हें देवशिल्पी भी कहा जाता है। हमारे देश में विश्वकर्मा जयंती वैसे दो बार मनाई जाती है कुछ इलाके में, लेकिन मुख्यतः 17 सितंबर को कन्या संक्रांति के दिन मनाई जाने वाली विश्वकर्मा जयंती को बहुत शुभ माना जाता है। लेकिन राजस्थान और गुजरात के कुछ इलाके में 7 फरवरी को भी विश्वकर्मा जयंती मनाते हुए पूजा की जाती है। लेकिन आज हम शनिवार 17 सितंबर को पड़ने वाली विश्वकर्मा की बात करेंगे। इस दिन लोग गाड़ी और कारखानों की पूजा करते हैं और मान्यता है सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी के सातवें पुत्र विश्वकर्मा की पूजा अर्चना करने से बिगड़े काम बन जाते हैं और वस्तुओं में कोई खराबी नहीं आती। भगवान विश्वकर्मा इंजीनियर हैं, इसलिए हर बिगड़ी को बना देते हैं। इनकी पूजा करने का विधान पौराणिक काल से चला आ रहा है। कभी राजा महाराजा के रथ से लेके मशीनरी तक या बिगड़ा कोई काम घर बनाने से लेके मकान बनाने तक हर जगह पे विश्वकर्मा की पूजा होती है। भारत में कलाकार से लेके मजदूर तक, हल कुदाली से लेकर सुई तक बनाने वाले भगवान विश्वकर्मा की पूजा करते हैं और भगवान से मान्यता मानते हैं कि हमारा कर्म ठीक चले। विश्वकर्मा के दिन जल्दी पूजा स्थल को साफ करते हुए गंगा जल छिड़क दें। अगर ना हो तो कोई भी पवित्र जल का आचमन करते हुए चौकी को साफ कर पीले रंग का कपड़ा बिछाएं, उस पर कुमकुम और स्वास्तिक चंदन हो या फिर सिंदूर लगाकर गणेश जी का ध्यान करते हुए प्रणाम करें और चावल अर्पित करें। फिर उसी चौकी पर विष्णु भगवान और विश्वकर्मा का एक साथ चित्र लगाएं। एक दीपक जलाकर चौकी पर रख दें। भगवान विश्वकर्मा और विष्णु भगवान हर बिगड़ी को बनाने का कार्य करेंगे और फिर पूजन शुभ आरंभ करें। भगवान विष्णु को प्रणाम करते हुए मन ही मन आचमन करना चाहिए, क्योंकि विष्णु को नमन करने वाले से विश्वकर्मा खुश रहते हैं। ये इनके भक्त भी हैं।
और नौकर व्यापार के हर बिगड़े काम को भगवान Vishwakarma का नाम लेते ही बनने शुरू हो जाते हैं और साल में एक बार Vishwakarma की पूजा से हर कष्ट मिट जाते हैं। अगर हम बारीक नज़र डालें Vishwakarma की उत्पत्ति में तो इसकी कथा सृष्टि के प्रारंभ होने से जुड़ी हुई है। अर्थात सर्वप्रथम नारद साक्षात विष्णु सागर में से सैया पर प्रकट हुए। उनके नाभि कमल में से चतुर्भुज ब्रह्मा पैदा हुए। ब्रह्मा के पुत्र धर्म तथा धर्म के पुत्र वासुदेव हुए और कहा जाता है धर्म की वस्तु नामक स्त्री से उत्पन्न वस्तु सातवें पुत्र थे, जो शिल्पशास्त्र के प्रवक्ता है। उन्हें ही अग्निराजी नामक पत्नी से Vishwakarma, वसुदेव की अगिराजी नामक पत्नी से Vishwakarma की उत्पत्ति हुई। पिता की भांति Vishwakarma भी वास्तुकला में अद्वितीय आचार्य बन गए और इनकी देश के अलग अलग हिस्सों में पूजा अर्चना होती है। इनके दो भुजा, चार बहु और दस बहु वाले एक मुख की भी पूजा होती है। Vishwakarma के दिन भगवान Vishwakarma को प्रणाम कर पूजा अर्चना करने से हर बिगड़ी बन जाती है और Vishwakarma की जय बोलते हुए मित्रगणों, अगर आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो करते चलें और प्यारा सा नीचे कमेंट करके हमें बताएं पोस्ट कैसी लगी। जय हिंद, जय भारत माता की। भगवान Vishwakarma कल्याण करें।